हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 भारत में राजनीतिक संरचनाओं के बारे में पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, आपका कुछ दिन के अंदर में Exam है, जिसको देखते हुए हम एक शॉर्ट वीडियो की शुरुआत करने जा रहे हैं। ये पूरी सीरीज़ होने वाली है जिसके अंदर में हर एक वीडियो के अंदर में हम आपके MA History MHI-02 का एक यूनिट को सॉल्व करेंगे। आपके बुक में टोटल सात यूनिट है, ठीक है। हर वीडियो के अंदर में एक यूनिट सॉल्व करेंगे, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स उस पूरे लेसन्स के अंदर में आते हैं, उस यूनिट के अंदर में आते हैं, कौन-कौन से लेसन्स आएंगे, किस तरह के क्वेश्चंस बनेंगे और उन क्वेश्चंस का आंसर कैसे लिख सकते हैं, इसके बारे में हम शॉर्ट में डिस्कस करेंगे। फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो के अंदर में हम यूनिट फर्स्ट से स्टार्ट करेंगे। यूनिट फर्स्ट के अंदर में आज हम पढ़ेंगे प्रारंभिक राज्य संरचनाओं के बारे में, कि स्टार्टिंग में राज्य की संरचना किस प्रकार की थी, इसके बारे में हम जानेंगे। यूनिट फर्स्ट के अंदर में टोटल चार चैप्टर आते हैं। दोस्तों, अगर मैं पहले चैप्टर से शुरुआत करूं तो पहले चैप्टर का नाम है हमारे राज्य से पूर्व राज्य तक, मतलब राज्य बनने से पहले राज्य किस प्रकार के हुआ करते थे उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो इसके अंदर में टोटल तीन टॉपिक आते हैं। पहला जो आपका टॉपिक होता है तमिलकम मुखिया तंत्र को लेकर होता है कि तमिलकम मुखिया तंत्र है क्या, ठीक है, तमिलकम मुखिया तंत्र है क्या, किस प्रकार की व्यवस्था होती थी तमिलकम मुखिया तंत्र के अंदर में, क्या क्या चीजें आती थी, उसको बताना है। तो यहाँ पे सिंपल सा आप ये बताओगे, आधार किसको लेकर चलोगे, जो वीर साहित्य थे तमिल के, उनके आधार पर हम तमिलकम मुखिया तंत्र की जिक्र करते हैं, ठीक है। संगम वंश के जो साहित्य थे उनके आधार पर हम तमिलकम मुखिया तंत्र के बारे में बात करते हैं। तमिलकम मुखिया तंत्र में किल्लार, वेंतार और वेलियर जैसे जो समुदाय होते थे उनके बारे में यहाँ पे आप बताओगे और अच्छे खासे नंबर मिल जाते हैं, ठीक है। पहला टॉपिक ये आता है पहले चैप्टर के अंदर में। पहले चैप्टर के अंदर में टोटल तीन टॉपिक है। दूसरा टॉपिक हमारा आ जाता है संगम साहित्य के आधार पर हमें तमिल राज्य के बारे में बताना है कि तमिल राज्य किस प्रकार का था, उसको बताना है कि संगम साहित्य के अंदर में तमिल राज्य को किस प्रकार से दर्शाया गया है, उसको हमें यहाँ पे डिफाइन करना है, ठीक है। इजी टॉपिक है, आराम से आप यहाँ पे संगम साहित्य क्या है, किस प्रकार से, वो थोड़ा सा पढ़ना है आपको और वहाँ पे आप उसको डिफाइन कर सकते हो। यहाँ पे जो आपका तीसरा टॉपिक बनता है प्रारंभिक राज्य संरचनाओं के बारे में बनता है कि स्टार्टिंग में राज्य की संरचना किस प्रकार की थी। तो नॉर्मली संरचना किस प्रकार की थी कि देखो अलग-अलग पदों में बटा हुआ था, ठीक है। पद धारण करते थे जो भी राजाओं द्वारा जो बड़े-बड़े अधिकारी होते थे उनको पद दिया जाता था कि आपका ये पोस्ट है और वो पदों को धारण करते थे, ठीक है। जो, जो पूरा व्यवस्था था वो अलग-अलग तंत्रों में विभाजित था, ठीक है। प्रशासनिक व्यवस्था अलग-अलग प्रक्रियाओं से गुजरती थी, ठीक है। मतलब हर क्षेत्र के अलग-अलग व्यक्ति को नियुक्त किया जाता था, उस तरीके से प्रशासनिक व्यवस्था भी वर्क करती थी, जिसका जो स्रोत है नॉर्मली साहित्यिक स्रोत के आधार पर हम चलते हैं, जिसमें संगम साहित्य प्रमुख है। तमिलकम वंश के द्वारा, जब तमिलकम मुख्य तंत्र के द्वारा भी कई सारे साहित्यिक स्रोत मिलते हैं तो वहाँ पे हम उसको साहित्यिक स्रोत के आधार पर ये तीसरे टॉपिक का भी आंसर यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। समझ में आता है पहला चैप्टर। दूसरे चैप्टर की अगर मैं बात करूं तो क्षेत्रीय राज्य से साम्राज्य तक के बारे में बात करते हैं। जो क्षेत्रीय राज्य से किस प्रकार से साम्राज्य तक का विस्तार हुआ उसके बारे में हम डिस्कस करें तो यहाँ पे नॉर्मली भू बौद्ध काल के अंदर में जो भू सीमांकित राज्य का उदय हुआ उसके बारे में हम बात करेंगे। देखो गौतम बुद्ध का जो बौद्ध काल है, पूरा बौद्ध के अगर काल देखोगे तो बौद्ध काल के जो मेन जो स्रोत मिलते हैं विनय पिटक, त्रिपिटक और सूत्र पिटक करके जो पुस्तकें थे, बौद्ध ग्रंथ थे, उनके आधार पर हमें पता चलता है। या फिर मौर्य वंश के जो हमें पुस्तकें मिली, चाहे इंडिका हो चाहे अर्थशास्त्र हो, उनके आधार पर हमें उसकी जानकारी के स्रोत मिलते हैं। सबसे पहली चीज़ बौद्ध काल के अंदर में भू सीमांकित राज्य का विकास किस प्रकार के हुआ, किस प्रकार से हुआ, ये क्वेश्चन बन जाता है हमारे सेकंड में। भू बौद्ध काल के अंदर में भू सीमांकित मतलब जमीन का बंटवारा जी किस तरह से सीमा तय हुआ, ठीक है, उसका विकास किस प्रकार से हुआ, इसके बारे में हम यहाँ पे पहला क्वेश्चन आता है। दूसरा क्वेश्चन आता है मौर्य साम्राज्य के प्रकृति को लेकर, ठीक है, कि मौर्य साम्राज्य की प्रकृति किस प्रकार की थी। तो नॉर्मली अगर मौर्य साम्राज्य के बारे में बात करो तो मौर्य साम्राज्य सोलह जनपदों में बटा हुआ था, ठीक है, जहाँ पे प्रमुख पद के वो राजा होता था, निवास करता था, और उसके नीचे में अलग अलग पद पे अलग अलग लोग रहते थे, ठीक है। सोलह जो जनपद होते थे वो राजा के प्रति उत्तरदायी होते थे, उनके नीचे में मंत्री, ठीक है, और अलग अलग प्रशासनिक विभाग के लोगों को नियुक्त किया जाता था, ठीक है, जिसमें सेना के अधिकारी अलग होते थे और हर क्षेत्र के, जैसे सेना के अंदर में भी कोई घुड़सवारी है, कोई हाथी का वो है, तो उसके हिसाब से अलग अलग जगह पे उसको बंटवारा किया गया था, ठीक है, समझ में आता है। तो सेकंड चैप्टर में दो क्वेश्चन बनते हैं, और जो फर्स्ट क्वेश्चन इसके अंदर मैं बताया था बौद्ध काल के अंदर में भू सीमांकित राज्य, ठीक है, उसका विकास किस प्रकार से हुआ, तो उसके अंदर में भी आप मौर्य साम्राज्य का एंगल डालकर वहां पे उसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, समझ में आता है। इस वाले चैप्टर के अंदर में दो ही क्वेश्चन रहते हैं। तीसरे चैप्टर के अंदर में मैं बात करूं तो दूसरी शताब्दी से तीसरी शताब्दी तक की राजनीतिक प्रणालियां, मतलब एक पूरे टाइम पीरियड के अंदर में दूसरी सदी से लेकर तीसरी सदी के बीच में किस तरह की राजनीतिक प्रणालियां रही उसके बारे में हम बात करते हैं। यहाँ पे अगर राजनीतिक प्रणालियों की बात करो तो यहाँ पे कुषाण वंश का उदय हो चुका होता है इस समय पे, ठीक है, कुषाण वंश का। तो कुषाण वंश का उदय किस प्रकार से हुआ, इनकी राजनीतिक प्रणाली किस प्रकार की थी, प्रशासनिक प्रणाली किस प्रकार की थी, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। कुषाण वंश के जो भी सा, जो साहित्यिक ग्रंथ लिखे गए थे उनके द्वारा में, ठीक है, उसके प्रमाण के आधार पर हम कुषाण वंश के बारे में चर्चा करते हैं। तो कुषाण वंश का उदय किस प्रकार से हुआ, कुषाण वंश की प्रशासनिक प्रणाली किस प्रकार की है, वो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे दूसरा जो क्वेश्चन बनता है, दूसरा क्वेश्चन बनता है सातवाहन वंश की प्रशासनिक ढांचे को लेकर, ठीक है, कि सातवाहन वंश की प्रशासनिक ढांचा किस प्रकार का था, ठीक है। उनके प्रशासनिक ढांचे के अंदर की अगर आप बात करो तो वहाँ पे भी उपाधियां धारण की जाती थी, अलग अलग लोगों की नियुक्ति की जाती थी, राजा प्रमुख पद होता था, ठीक है, राजा के पास सारे सारी पावर निहित होती थी। तो इस तरीके से अलग अलग व्यवस्था होती थी और यहीं पर हम यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन भी इसका दिखाते हैं, ठीक है, समझ में आता है।
यहाँ पे अगर हम चौथे चैप्टर की ओर आते हैं तो चौथे चैप्टर का नाम है तीसरी शताब्दी से छठी शताब्दी की राजनीतिक प्रणालियाँ। अब देखो ऊपर वाले में हम दूसरी से तीसरी की बात कर रहे हैं एक पूरे टाइम पीरियड के बीच में। अब यहाँ पे अलग टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं कि तीसरी से लेकर छठी शताब्दी के बीच में क्या क्या चीज़ें हुई। तो यहाँ पर कुषाण वंश खत्म हो चुका है, सातवाहन वंश खत्म हो चुका है। अब आता है गुप्त काल का शुरुआत हो जाता है कि गुप्त काल काल की प्रशासनिक गतिविधियां किस प्रकार की रही, ठीक है, गुप्त काल काल की राजनीतिक गतिविधियां किस प्रकार की रही, वो क्वेश्चन यहाँ पे बनता है। साथ साथ में गुप्त काल का पतन किस प्रकार से हुआ, ठीक है, खत्म कैसे हो गया गुप्त काल, उसके बारे में भी यहाँ पे पूछा जाता है। तो अगर कभी भी खत्म होने का रीजन होता है तो कई सारे रीजन होते हैं, जैसे विदेशी आक्रमण, ठीक है, कमजोर उत्तराधिकारी, जो राजा एक मजबूत उत्तराधिकारी मिलता है ना तब वो स्ट्रांग बनता है और आगे बढ़ता है, विस्तार होता है। पर अगर कमजोर राजा मिले तो विस्तार नहीं कर पाता, पतन की ओर जाता है। तो यहाँ पे पतन की ओर जाने का एक रीजन यहाँ पे ये भी दे देते हैं, ठीक है। साथ साथ में क्या कि लोगों का निवास करना, एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित हो जाना, ठीक है, सत्ता में परिवर्तन या फिर नीतियां गलत अपनाना, ठीक है, तो इन सारे कई सारे रीजंस होते हैं जो पतन के कारण बनते हैं, ठीक है। पर नॉर्मली यहाँ पे जो क्वेश्चन बन जाता है इस वाले चैप्टर के अंदर में, गुप्त प्रशासनिक व्यवस्था को लेकर बनता है, राजनीतिक व्यवस्था को लेकर बनता है, राज्य व्यवस्था को लेकर बनता है, और साथ साथ में पतन का आ जाता है क्वेश्चन की कई बार गुप्त जो गुप्त काल था उसका पतन किस प्रकार से हुआ, यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। इसके अंदर में एक और क्वेश्चन बनता है दक्षिणी राज्य प्रणाली को ऊपर लेकर, ठीक है, कि दक्षिण की राज्य प्रणाली क्या है। दक्षिण की राज्य प्रणाली के अंदर में बात करोगे तो जितने भी अभी मैंने ऊपर में वंश बताया जाए, आपका कुषाण हो चाहे सातवाहन हो, गुप्त हो, इन सभी वंशों को आधार बनाकर, ठीक है, चेर चोर पांड्यन जो वो पूरा थे, चालुक्य थे, उन सभी के बेसिस पे हमें बताना होता है कि दक्षिण भारत के अंदर में राज्य प्रणाली किस प्रकार की थी, किस प्रकार की वहाँ पर राज्य प्रणाली थी, राज्य की विशेषता क्या थी। तो राज्य की विशेषता की बात करोगे तो नॉर्मल धार्मिक आधार पर विशेषता ही थी, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर सबसे ज़्यादा मंदिरों के निर्माण हुए, ठीक है, और जो बटे होते थे अलग अलग रख रखाव करने के लिए अलग अलग लोगों की नियुक्ति की जाती थी, ठीक है, सेना के रख रखाव करने के लिए अलग लोगों की नियुक्ति की जाती थी। तो इसके आधार पर आप यहाँ पे इसका आंसर दे सकते हो। तो दोस्तों यूनिट फर्स्ट के अंदर में हमें इतना ही पढ़ना था, जिसके अंदर में हमने टोटल चार चैप्टर पढ़े, कौन से क्वेश्चंस बनते हैं उसके बारे में बात किया, क्या टॉपिक्स है उसके बारे में हमने डिस्कस किया। दोस्तों थोड़ा सा ये टॉपिक से हटकर मैं बात करूं तो अगर आप M A history M H I zero two का प्रिपरेशन कर रहे हो, तैयारी कर रहे हो Exam के लिए, तो आप सभी के लिए एक बेनिफिट ये है कि इस इस चैप्टर का दो वीडियो मैंने The e nub पे पहले से डाल रखा है, जिसमें एक हैगा लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर का और दूसरा हैगा आपका ऑल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का। अगर आप ये दोनों वीडियो भी देखोगे तो भी आपका syllabus ऑलमोस्ट क्लियर हो जाएगा। ऐसे बाकी जो मैं सात यूनिट इसका कंटेंट का करवाने वाला हूँ, क्या क्या चीज़ें पढ़ना है, उसके अंदर मैं मेनली क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा कि किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, जिससे आपका टाइम बचे और डायरेक्टली सिर्फ आप उन क्वेश्चंस को ही पढ़ो। इसका ये मेरा मेन मोटिव होने वाला है, ठीक है। और आपके अगर वीडियो पर रिस्पॉन्स अच्छा आता है तो मैं आगे की और वीडियोस डालूंगा। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. अगला यूनिट के लिए आप तैयार रहिए। Bye bye, take care, all the best.